नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस Video में आपको बताऊंगा Maths के चार अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न बार बार देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस Video में मैं चार ऐसे प्रश्नों की चर्चा किया हूँ जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों इन प्रश्नों को Solve करने के लिए मैं आपको आसान ट्रिक भी बताऊँगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन प्रश्नों को बिना पेन उठाए Solve करेंगे, वो भी मात्र कुछ ही सेकंड के अंदर। तो आइए दोस्तों देखते हैं मैथ के चार अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। जब ऐसे कभी भी दोस्तों आपके पेपर में प्रश्न आएगा तो आप कैसे Solve करेंगे मैं आपको बता रहा हूं। देखिए पहले प्रश्न पढ़ लीजिए। प्रश्न कह रहा है किसी परीक्षा में तिरानवे परसेंट छात्र पास हुए तथा दो सौ उनसठ छात्र फेल हुए, परीक्षा देने वाले छात्रों की कुल संख्या कितनी थी? तो दोस्तों जब तिरानवे परसेंट आपके एग्जाम में मतलब कोई परीक्षा दिए दोस्तों, अब परीक्षा में कितने परसेंट, जब तिरानवे परसेंट छात्र पास हो गए तो फेल कितने परसेंट हुए होंगे? ठीक है, फेल आप बताइए, अगर जो टोटल हंड्रेड परसेंट कितने परसेंट छात्र थे, हंड्रेड परसेंट छात्र थे मान लीजिए, ठीक है, तिरानवे परसेंट उसमें से क्या हो गए दोस्तों, पास हो गए, तो फेल कितने परसेंट हुए, सात परसेंट क्या हो गए, फेल हुए। तिरानवे परसेंट जब पास हो गए तो सात परसेंट फेल हो गए। और कह रहा है यहाँ पे प्रश्न को समझेंगे तो प्रश्न को मैं ये नहीं लिखा है कि कितने परसेंट फेल हुए, प्रश्न में दिया है कि दो सौ उनसठ छात्र फेल हुए, यानी कि दो सौ उनसठ छात्र जो फेल हुए वही सात परसेंट के बराबर है। यानी कि जो सात परसेंट दोस्तों फेल हुए उससे कहने का मतलब है सात परसेंट बराबर दो सौ उनसठ छात्र। एक बार अच्छे से समझिए। देखिए दोस्तों एक बार और समझाता हूं, किसी परीक्षा में तिरानवे परसेंट छात्र पास हुए तथा दो सौ उनसठ छात्र फेल हुए, परीक्षा देने वाले छात्रों की कुल संख्या कितनी थी? परीक्षा मान लीजिए दोस्तों हंड्रेड परसेंट ने दिए, ठीक है, जिसमें तिरानवे परसेंट क्या हो गए, पास हो गए, और दो सौ उनसठ छात्र फेल हुए हैं, तो कितने परसेंट में फेल हुए हैं दोस्तों? जब तिरानवे परसेंट पास हुए हैं तो सात ही परसेंट तो फेल हुए होंगे ना, तो यही दोस्तों जो सात परसेंट है दो सौ उनसठ के बराबर है। जब सात परसेंट बराबर दो सौ उनसठ, तब हम क्या करेंगे दोस्तों, एक परसेंट की वैल्यू निकालेंगे। एक परसेंट में कितने छात्र आएंगे, तो एक परसेंट की वैल्यू कैसे निकालेंगे दोस्तों, एक परसेंट बराबर हम कैसे निकालते हैं ना, ये दो सौ उनसठ है, इसको हम क्या करेंगे सात से भाग कर देंगे तो एक परसेंट की वैल्यू आ जाएगी। दो सौ उनसठ बटे में क्या कर लेंगे दोस्तों, सात। अब कटा लेंगे इसको, सात तिरी का इक्कीस हो जाएगा, चार इधर बचा नौ इधर उनचास हो जाएगा, यानी सात सत्ते क्या हो जाएगा दोस्तों, उनचास हो जाएगा। यानी कि एक परसेंट की वैल्यू दोस्तों कितनी आ गई, एक परसेंट की वैल्यू आ गई थर्टी सेवन, सैंतीस आ गई ना। एक परसेंट बराबर दोस्तों कितना आ गया, एक परसेंट बराबर सैंतीस आ गया। तो जब एक परसेंट बराबर दोस्तों सैंतीस हुआ तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, सैंतीस सौ हो जाएगा। बस सैंतीस के पीछे दो जीरो लगा देंगे। एक परसेंट बराबर क्या है दोस्तों, सैंतीस है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर सैंतीस सौ। तो कुल छात्र कितने थे दोस्तों, यानी हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना आ गया? सैंतीस सौ। सैंतीस सौ किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर सी में आपको दिख रहा होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। देखिए एक बार और समझा देता हूं, ओरल ही समझ लीजिए, कुछ ज़्यादा नहीं सोचना आपको इस पेपर में। इसमें आपके लिए पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है, बिना पेन उठाए Solve करेंगे। कैसे दोस्तों? कह रहा है किसी परीक्षा में तिरानवे परसेंट छात्र पास हुए तथा दो सौ उनसठ छात्र फेल हुए। परीक्षा देने वाले छात्रों की कुल संख्या कितनी थी? जब कभी भी दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो इसमें क्या दिया रहता है, इसको परसेंटेज में नहीं दिया रहता है, इसको अंकों में लिख देता है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, जब तिरानवे परसेंट पास हो रहे हैं तो फेल कितने परसेंट होंगे? सात परसेंट। तो यही दोस्तों जो सात परसेंट है तो ये किसके बराबर है? दो सौ उनसठ छात्रों के। कितने छात्रों के बराबर? दो सौ उनसठ छात्रों के। जब सात परसेंट बराबर दो सौ उनसठ, तो एक परसेंट की वैल्यू कैसे निकालते हैं दोस्तों? इसी दो सौ उनसठ को हम क्या करते हैं दोस्तों, दो सौ उनसठ को इस सात से हम भाग कर देते हैं। सात से जब भाग करेंगे तो सात तिरिका इक्कीस हो जाएगा, चार इधर बचेगा नौ उनचास, सात सत्ते उनचास। तो एक परसेंट की वैल्यू कितना आ गई दोस्तों? सैंतीस आ गई। ठीक है, तो कुल कुल छात्रों की संख्या पूछ रहे हैं, यानी कि कुल छात्रों की संख्या कितनी थी, तो एक परसेंट बराबर सैंतीस है, तो कुल छात्रों की संख्या कितनी थी दोस्तों? हंड्रेड परसेंट छात्र थे, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा? सैंतीस सौ हो जाएगा। एक परसेंट बराबर सैंतीस, तो हंड्रेड परसेंट बराबर सैंतीस सौ। सैंतीस सौ किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर सी में है। आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो इस टाइप के दोस्तों पेपर में कभी भी प्रश्न आएगा तो आप ऐसे Solve कर लेंगे कुछ ही सेकंड में दोस्तों, बिना पेन उठाए भी इसको आप Solve कर सकते हैं। बस आप क्या करते, दो सौ उनसठ को सात से भाग कर देते, तुरंत आपको क्या हो जाता दोस्तों, एक परसेंट की वैल्यू आ जाता। एक परसेंट की वैल्यू आता, उसमें आप क्या करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे, तुरंत हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकल जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे, पेपर में आएगा तो अच्छे से Solve भी कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न भी दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इस टाइप के भी प्रश्न बार बार पेपर में पूछे जाते हैं, तो आप इसे कैसे Solve करेंगे। देखिए प्रश्न कह रहा है यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य पाँच अनुपात छः के अनुपात में हो तो लाभ की प्रतिशतता होगी। पहले तो प्रश्न समझ लीजिए। प्रश्न कह रहा है यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य, क्रय मूल्य क्या होता है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस जिसे कहते हैं। तो अगर जो मान लीजिए दोस्तों आप दुकानदार हैं तो किसी वस्तु को आप खरीदें पाँच रुपए में, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपके लिए क्रय मूल्य। और विक्रय मूल्य क्या होता है दोस्तों, सेलिंग प्राइस, जिस पे आप किसी वस्तु को बेच रहे हैं। मान लीजिए दोस्तों आपने तो पाँच रुपए में खरीदा, तो ये पाँच रुपए क्या हो गया, ये क्रय मूल्य हो गया। आपने उस वस्तु को क्या किया, छह रुपए में बेच दिया, जो ये छह रुपए में बेचे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, विक्रय मूल्य हो जाएगा। विक्रय मूल्य को क्या बोलते हैं, सेलिंग प्राइस इंग्लिश में, ठीक है। तो छह रुपए क्या हो गया आपका विक्रय मूल्य। और लाभ किसे बोलते हैं दोस्तों, अगर जो आपने दोस्तों कितने रुपए में खरीदा, पांच रुपए में खरीदा और छह रुपए में बेच दिया, तो आप कितने रुपए ज्यादा में बेचे दोस्तों, एक रुपये ज़्यादा में बेचे ना, एक रुपये, यही आपका दोस्तों एक रुपये क्या है, लाभ हो रहा है। अब पूछ क्या रहा है तो लाभ की प्रतिशतता होगी, तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है दोस्तों, लाभ बटा क्रय मूल्य गुणे सौ होता है, ठीक है। तो एक रुपए की लाभ हो रही है तो हम निकालेंगे लाभ प्रतिशत बराबर एक बटा क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, पाँच है ना, एक बटा पाँच गुणे क्या हो जाएगा, हंड्रेड, ये आ जाएगी आपकी लाभ प्रतिशत। तो पाँच से सौ को कटाएंगे तो कितने बार में जाएगा दोस्तों, बीस बार में, और बीस में एक से गुणा करेंगे तो बीस ही होगा। तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, लाभ की प्रतिशतता बीस परसेंट हो जाएगी। और बीस परसेंट किस ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न को भी आप एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत है नहीं है, क्यों नहीं है एक बार और समझाता हूं। जब कह रहा है दोस्तों यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात क्या दिया है, पाँच अनुपात छः। तो मान लीजिए दोस्तों कोई वस्तु है आपने पाँच रुपए में खरीदी और छः रुपए में बेच दी, तो कितने रुपए ज्यादा में बेचे, एक रुपए में। और किस पे आपको लाभ हो रहा है, पाँच ही रुपए पे तो हो रहा है ना, पाँच ही रुपए में खरीदे थे, क्रय मूल्य क्या है, पाँच ही है। तो एक बटा पाँच गुणे सौ करेंगे तुरंत आंसर आ जाएगा दोस्तों कितना, बीस। तो बीस परसेंट यही आपका लाभ की प्रतिशतता हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और इसी टाइप से दोस्तों इसमें कभी-कभी हानि की प्रतिशतता पूछ लेता है। क्रय मूल्य अगर जो क्या करता है दोस्तों, मान लीजिए क्रय मूल्य क्या दे देता, चार रुपए दे देता और हाँ और विक्रय मूल्य दे देता कितना, तीन रुपए दे देता, तो हानि की प्रतिशतता पूछ लेता। तो इसमें क्या करते दोस्तों कि वही वस्तु को आपने चार रुपए में खरीदा और तीन रुपए में बेच दिया, तो हानि की प्रतिशतता क्या हो जाती, कितने रुपए कम में बेचा, एक रुपए कम, और कितने रुपए क्रय मूल्य उसका क्या था, चार रुपए, तो एक बटा चार गुणे सौ कर लेते तो ये क्या आ जाता, अगर जो फोर इस टू थ्री के रेशियो में रहता तो, तो चार से सौ को कटाएंगे तो पच्चीस परसेंट की तब हानि आने लगती, ठीक है। तो हानि की प्रतिशतता भी आप चाहें तो ऐसे निकाल सकते हैं। तो इस टाइप के कभी भी दोस्तों प्रश्न आएगा तो आप ऐसे Solve कर लेंगे मात्र कुछ ही सेकंडों में, इसमें आपको पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। इस टाइप के पेपर में प्रश्न आएगा तो आप अच्छे से Solve भी कर लेंगे। आइए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखने से पहले आपके लिए, लिए एक बहुत ही अच्छी E-Book आई है, उसके बारे में बता दूं दोस्तों, उसके बाद बताता हूं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। पहले E-Book देख लीजिए। देखिए दोस्तों ये E-Book जो है ये Pancham Publisher की E-Book है दोस्तों, बहुत ही अच्छी E-Book है दोस्तों। इस E-Book में दोस्तों आपके जो भी आगामी परीक्षा होने वाले हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं। जैसे दोस्तों आप RPF एसआई या कांस्टेबल की एग्जाम देंगे, SSC-GD देंगे, UP POLICE या एसआई वीडियो लेखपाल RAILWAY या SSC की कोई या अदर कोई सा भी एग्जाम दोस्तों देंगे, उस आगामी सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट रहने वाली है। क्योंकि दोस्तों इस E-Book में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके पेपर में बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट जो प्रश्न करते हैं। और दोस्तों बता दूं इस E-Book में आपको क्या मिलने वाला है, दस प्रैक्टिस सेट दोस्तों मिलने वाले हैं पचास पचास क्वेश्चन के, और सभी क्वेश्चन के नीचे तुरंत आंसर दिए गए हैं ताकि आपको पढ़ने में सुविधा होगी।
और एक और चीज़ बताओ दोस्तों, और इसमें 10 आपको वन लाइनर सेट मिलेंगे। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर 50-50 सेट के दस, 10 आपको सेट मिल जाएंगे 50-50 क्वेश्चन के, ठीक है। और इसमें क्वेश्चन किस टाइप के होंगे दोस्तों, तो साइंस के क्वेश्चन दिए गए हैं, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन है और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं दोस्तों, जो आपके पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों इस ई बुक की कीमत Pancham Publisher ने एक सौ पचास रुपये रखी थी, लेकिन मेरे कहने पर दोस्तों ये ई बुक मात्र आपको पच्चीस रुपये में मिल जाएगी। दोस्तों ये इस ई बुक को आप ले कहां से सकते हैं, तो इसको लेने का जो दोस्तों लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं और कमेंट बॉक्स में भी दे दिया हूं। आप कहीं से भी दोस्तों इस ई बुक को मात्र पच्चीस रुपए में ले सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक है, डिजिटल बुक की तरह है, पीडीएफ नोट्स की तरह है। ये मार्केट में आपको नहीं मिलेगी, कागज वाली ये बुक नहीं है, ये आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी और आप इसे मोबाइल से ही पढ़ सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक दोस्तों आपको देखिए, और दोस्तों इस ई बुक में आपको किसी प्रकार की समस्या होती है डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की दोस्तों आपको समस्या होती है तो इस पर Pancham Publisher का नंबर दिया गया है दोस्तों। ये नंबर है eight double one five eight double zero four double eight. आप इस नंबर पे दोस्तों कॉल करके Pancham Publisher से बात भी कर सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक बहुत ही अच्छी ई बुक है, मैं इसे खुद देखा हूं दोस्तों। इस ई बुक में जो क्वेश्चन दिए गए हैं आपके पेपर में पूछे जाने वाले ही क्वेश्चन दिए गए हैं। दोस्तों इस ई बुक को आप भी देख लीजिएगा। अगर जो आपका पेपर में कुछ भी दिन, कुछ ही दिन बचा है दोस्तों, अगर जो थोड़ा सा भी टाइम है तो इस ई बुक को दोस्तों जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके पेपर में काफ़ी फायदा मिलने वाली है। दोस्तों ये पीडीएफ नोट्स की तरह आपके मोबाइल में खुल जाएगी और आप इसे अच्छे से पढ़ भी सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप इस ई बुक को अच्छे से देखेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न भी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस टाइप के भी प्रश्न दोस्तों पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। ये भी प्रश्न दोस्तों बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है। दोस्तों इस प्रश्न को आप Solve कैसे करेंगे, देखिए पहले प्रश्न पढ़िए। प्रश्न कह रहा है दोस्तों एक त्रिभुज के तीन कोण क्रमशः तीन अनुपाते चार अनुपाते पाँच के अनुपात में है, तो प्रत्येक कोण कितने अंश के हैं। दोस्तों आपको बता दूं, पहले एक त्रिभुज के बारे में समझ लीजिए। मान लीजिए दोस्तों ये कोई त्रिभुज है, ठीक है, और इसके जो आपके कोण है दोस्तों आपके किस अनुपात में है दोस्तों, तीन अनुपाते, मान लीजिए ये कोण तीन है तो ये चार के अनुपात में है और ये कितने के अनुपात में है, पाँच के। तो दोस्तों आप त्रिभुज के बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए। दोस्तों कोई भी जो त्रिभुज होता है उसके जो तीनों कोण होते हैं ना, अंतः कोण यानी कि आंतरिक जो ये तीनों कोण होते हैं, इन कोणों का योग कितना होता है दोस्तों, इन तीनों कोणों का योग मतलब कि जोड़ कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो ये जो आपका दोस्तों जो आपका ट्रायंगल यहाँ पे दिख रहा है तो इसको रेशियो में दिया गया है three is to four is to five, तो इनका भी योग क्या होगा अंतः दोस्तों एक सौ अस्सी।
तो पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, इस रेशियो को जोड़ेंगे, तीन चार और पाँच जोड़ेंगे, तीन चार सात पाँच बारह, टोटल रेशियो कितना हो रहा है दोस्तों, बारह हो रहा है ना। तो बारह रेशियो को हम क्या करेंगे दोस्तों, बारह रेशियो बराबर कितना डिग्री होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तब हम क्या करेंगे दोस्तों, एक रेशियो की वैल्यू निकाल लेंगे। एक रेशियो की वैल्यू कैसे निकालेंगे, एक सौ अस्सी को क्या करेंगे आप बारह से डिवाइड, अभी आपको बताया ना परसेंटेज में कैसे एक रेशियो की वैल्यू निकालेंगे दोस्तों। जब बारह रेशियो बराबर एक सौ अस्सी है तो एक रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी को बारह से डिवाइड कर देंगे। तो बारह से अगर जो आप डिवाइड करेंगे दोस्तों तो बारह एकम बारह और छः और जीरो हो जाएगा, यानी साठ हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या आ जाएगा, पंद्रह डिग्री आ जाएगा। एक रेशियो बराबर कितना आया दोस्तों, पंद्रह डिग्री आया ना। और त्रिभुज के जो आपके अनुकोण दिए गए हैं कितने कितने दिए गए हैं, three ratio four ratio five ratio के में दिए गए हैं। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों कितना आया, पंद्रह डिग्री। तो थ्री रेशियो बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, पंद्रह तीन पैंतालीस हो जाएगा। और फोर रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह चौको साठ हो जाएगा। और फाइव रेशियो बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर हो जाएगा। एक बार और समझिए दोस्तों, आपको बता दूं, एक रेशियो बराबर अभी कितना आया दोस्तों, पंद्रह डिग्री आया ना। बारह रेशियो बराबर तीनों को हम जोड़ लेंगे, तीन चार सात पाँच जोड़ लेंगे, ठीक ठीक है, तीन चार पाँच को जोड़े, तीन चार सात पाँच बारह, बारह रेशियो बराबर एक सौ अस्सी, तो एक रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी को बारह से भाग कर देंगे तो एक रेशियो बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, पंद्रह डिग्री आ गया। ठीक है, जब एक रेशियो बराबर पंद्रह डिग्री आया है तो तीन रेशियो बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, पंद्रह तिया क्या होता है, पैंतालीस होता है। और चार रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह चौको क्या होगा दोस्तों, साठ हो जाएगा। और पांच रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह पच्चीस क्या हो जाएगा दोस्तों, पचहत्तर हो जाएगा। तो ये दोस्तों प्रत्येक कोण कैसे हो जाएंगे, पैंतालीस साठ पचहत्तर। तो पैंतालीस साठ पचहत्तर डिग्री ऐसे किस ऑप्शन में दिख रहा है आपको, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों बी में दिख रहा है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। जब कभी भी दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो आप ऐसे Solve करेंगे। दोस्तों इसके लिए आपको त्रिभुज बनाने की भी जरूरत नहीं है, मैं तो आपको समझाने के लिए त्रिभुज बना दिया कि त्रिभुज के जो दोस्तों ये तीनों कोण होते हैं अंतर, तीनों का योग क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। और तीनों कोण आपके तीन चार पाँच दिए थे, तो हम क्या किए, तीन चार पाँच रेशियो को जोड़ लिए तो बारह रेशियो हो गए, बारह रेशियो बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक रेशियो बराबर आपका पंद्रह डिग्री आ गया। तो ये क्या हो जाएगा, पंद्रह तीन पैंतालीस डिग्री का हो जाएगा। और ये क्या पंद्रह चौको साठ का हो जाएगा। और ये क्या हो जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर का हो जाएगा। पैंतालीस साठ पचहत्तर किस ऑप्शन में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आप दोस्तों देख रहे होंगे कि सभी में ऐसे दिख रहा होगा साठ पैंतालीस पचहत्तर, लेकिन दोस्तों इसमें रेशियो देखेंगे तीन चार पाँच छोटे से बड़े के तरफ जा रहा है, यानी कि पहला जो कोण है तीन वाला क्या होगा, पैंतालीस डिग्री का, पंद्रह तिया पैंतालीस, दूसरा वाला चार है तो पंद्रह चौको साठ हो जाएगा और तीसरा वाला पाँच है तो पंद्रह पचे पचहत्तर। तो ऐसे बताएंगे पैंतालीस साठ पचहत्तर किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो क्या दोस्तों इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। जब आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो बिना पेन उठाए इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों Solve करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे, पेपर में आएगा तो अच्छे से Solve भी कर लेंगे। अगला दोस्तों क्वेश्चन देखिए, इसमें एक और क्वेश्चन बनता है। अगर जो रेशियो दे दे two is to three is to four भी दे दे तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, दो तीन पाँच चार नौ जोड़ लेंगे, नौ बराबर रेशियो बराबर एक सौ अस्सी, तो एक रेशियो बराबर क्या आ जाएगा, बीस डिग्री आ जाएगा। एक सौ अस्सी को नौ से भाग कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस दूना का चालीस हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस तिहाई साठ और ये बीस चौको अस्सी, चालीस साठ और अस्सी का रेशियो आ जाएगा, यानी कि कोण आ जाएंगे। अगर जो इस टाइप के भी दो तीन दो, दो अनुपात है, तीन अनुपात है, चार के अनुपात में भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है। तो इसके लिए दोस्तों आप ऐसे Solve करेंगे मात्र कुछ ही सेकंडों में। बस आपको याद क्या रखना है दोस्तों, जो त्रिभुज दोस्तों होता है ना, ये त्रिभुज, इसके तीनों अंतःकोण का मान क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए हैं, पेपर में आएगा तो अच्छे से Solve भी कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है। इस प्रश्न को आप कैसे Solve करेंगे? देखिए दोस्तों, इस प्रश्न को Solve करने के लिए पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है, तुरंत आंसर बताया जाता है। कैसे बताया जाता है मैं आपको बता रहा हूं। देखिए प्रश्न कह रहा है किसी संख्या को 36 से भाग देने पर शेषफल 19 आता है, तदनुसार उसी संख्या को 12 से भाग देने पर शेषफल कितना आएगा। ठीक है, तो इस टाइप के दोस्तों कभी भी प्रश्न आए तो आपको देखना क्या है दोस्तों, ये जो देख पहले दे रहे हैं ना 36 से भाग देने पर, तो इसी 36 को हम दोस्तों क्या करेंगे, ये जो 12 है ना, 12 से भाग देने पर शेषफल कितना आएगा, तो हम 12 से भाग दे के देखेंगे क्या ये पूरा पूरा भाग चला जा रहा है, तो हाँ पूरा पूरा भाग चला जा रहा है, बारह तिहाई छत्तीस, ठीक है, बारह तिहाई जब छत्तीस हो जा रहा है, यानी जब पूरा पूरा दोस्तों ये कट जाए तो इस प्रश्न का आंसर देना संभव है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, तो बारह तिहाई छत्तीस तीन आंसर नहीं दे देंगे। ये जो कह रहा है ना, जब किसी संख्या को कह रहा है ना, किसी संख्या को छत्तीस से भाग देने पर शेषफल क्या आता है, उन्नीस आता है, तदनुसार उसी संख्या को बारह से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा। तब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो शेषफल आता है ना उन्नीस, इसी शेषफल को हम बारह से भाग देंगे। ठीक है, इसी शेषफल को क्या करेंगे, बारह से भाग दे देंगे और जो आपका दोस्तों शेषफल आएगा वही आंसर हो जाएगा। देखिए हम क्या करेंगे, उन्नीस को हम क्या करेंगे दोस्तों, बारह से भाग करेंगे, तो कितने बार में जाएगा, बारह एकम बारह हो जाएगा। शेषफल क्या आएगा, उन्नीस में से आप क्या करेंगे दोस्तों, बारह को घटा लेंगे तो सात, ये जो सात आया ना यही आपका आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया है, आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दोस्तों इस टाइप के कभी भी प्रश्न आए तो आप ऐसे Solve करेंगे, बिना पेन उठाए कैसे Solve करना है आपको कुछ नहीं सोचना है, बस देखना है बारह तीन छत्तीस पूरा पूरा कट जा रहा है ना, तब क्या करेंगे उन्नीस को ही बारह से भाग करेंगे, उन्नीस को बारह से भाग करेंगे तो बारह एकम बारह हो जाएगा, सात शेष बचेगा, तो सात आपका आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना, एक बार और समझिए, बस क्या देखना है, कुछ नहीं देखना है, उन्नीस को क्या करना है, बारह से भाग कर देना है, जो शेषफल है वही आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। उन्नीस को जब बारह से भाग करेंगे तो सात ही शेष आया फल आएगा और यही सात क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। क्या इसके लिए पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। और ये प्रश्न बार बार पेपर में पूछा जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे, क्योंकि ये सब प्रश्न आपके पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर जो आपका कोई चैप्टर वीक है तो नीचे दोस्तों आप जरूर कमेंट कर दीजिएगा, मैं वो आपका चैप्टर भी कंप्लीट करा दूंगा। इसमें दोस्तों और भी क्वेश्चन है उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। और ये सब दोस्तों आपको प्रश्न अच्छे लगे हैं तो Video को लाइक दोस्तों जरूर किया करिए, लाइक वाला सिंबल ऐसे बना होगा, शेयर भी दोस्तों कर दीजिएगा यहाँ पे क्लिक करके फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, टेलीग्राम, जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो उस ग्रुप में इस Video को शेयर जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं, जिनको दोस्तों हमारी वीडियोस की NOTIFICATION नहीं मिलती है, नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से SUBSCRIBE लिखा होगा दोस्तों, आप यहाँ पे क्लिक करके चैनल के साथ जरूर जुड़ जाइए दोस्तों। और जुड़ने के बाद दोस्तों बगल में बेल आइकन का सिंबल बनेगा, बेल आइकन के पे भी क्लिक करके बेल आइकन को ये ऑन कर लेंगे। दोस्तों ये NOTIFICATION बेल आइकन है, जब ये ऑन रहेगी तो मैं जितने भी इंपॉर्टेंट Video डालूंगा उसकी NOTIFICATION आप तक जाएगी, यानी आप तक मैसेज आएगा कि मैंने ये Video अपलोड की है। तो इसलिए दोस्तों SUBSCRIBE और बेल आइकन पे प्रेस तो जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले Video में और भी महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।